नमस्कार, आप सुन रहे हैं शरत चंद्र चट्टोपाध्याय के द्वारा लिखा हुआ एक उपन्यास, नया विधान का तीसरा भाग। कहानी में आगे बढ़ने के पहले जानते हैं पहले दो भागों की कहानी। दर्शन शास्त्र का प्राध्यापक शैलेश प्रकृति से एक कमज़ोर इंसान है। पहली पत्नी उषा से शादी होने के ठीक बाद वह विलायत चला गया। पीछे से उनके पिताजी और ससुर जी के बीच कुछ वाद विवाद की वजह से उषा को उसके मायके वापस छोड़ दिया गया। दूसरी शादी से एक बच्चा सोमेन है, जिसे नौ वर्ष का छोड़कर उसकी पत्नी स्वर्ग सिधार गई। अब तीसरी शादी की मर्जी बनाई है, परंतु लोक लज्जा के डर से पहली पत्नी उषा को वापस बुलाना पड़ा। उषा ने आते ही घर की सारी जिम्मेदारियां संभाल ली और सोमेन को भी बहुत प्यार करने लगी। शैलेश भी अब खुश है, परंतु शैलेश की बहन विभा उषा को बिल्कुल पसंद नहीं करती। वह जिस तरह से सोमेन को रखती है वह भी उसे पसंद नहीं है। विभा उषा के विरुद्ध शैलेश के कान भरती है और कहती है कि सोमेन की परवरिश पर वह ध्यान दे। उसका अपना कोई बच्चा नहीं है, इसलिए शैलेश उसे प्रस्ताव देता है कि वो सोमेन को ले जाकर उसकी परवरिश करे। ये सारी बातें उषा सुन लेती है। अब जानते हैं आगे की कहानी। विभा के नेत्रों से पुनः आंसू बहने लगे। सोमेन के भविष्य की चिंता करके या किसी और कारण से ज्ञात नहीं, वह साड़ी के आंचल से आंसू पोंछकर बोली, मैं कहीं भी जाकर नहीं बैठना चाहती दादा, लेकिन सोमेन हमारे वंश का एकाकी दीपक है। इस पर तनिक दृष्टि रखना, अपने को बिल्कुल भूल ही न जाना। इतना कहकर वह सीधा बाहर चली आई और अपने कार में जा बैठी। उमा सर्वथा मौन थी, एक भी बात में उसने हिस्सा नहीं लिया। वह मौन विभा के पास जाकर बैठ गई। शैलेश साथ साथ आकर सहसा कह उठा, विभा, सोमेन को हो सके तो तू अपने साथ ही लिए जा। तेरे अपने बाल बच्चे तो हैं नहीं, उसे ही अपनी मर्जी के मुताबिक इंसान बना ले। विभा और उमा दोनों ही आश्चर्य में डूबकर शैलेश के चेहरे की तरफ ताकती रही। विभा ने कहा, क्यों व्यर्थ का प्रस्ताव रख रहे हो दादा? यह तुम न कर पाओगे, तुम्हें करने भी न दूंगी। शैलेश ने बल देकर कहा, कर क्यों नहीं पाऊंगा, अवश्य करूंगा, मैं तुम्हें वचन देता हूं विभा।
विभा ने संदेह भरे स्वर में सिर हिलाकर कहा, कर सको तो अच्छा ही है, उसे मेरे पास भेज देना। मैं भी तुम्हें वचन देती हूँ दादा कि उसकी ऊंची शिक्षा के लिए यदि तुम पैसा न जुटा सको तो उसका दायित्व मैं अपने ऊपर लेती हूँ। कहते कहते उसने उषा की दृष्टि का अनुसरण करके देखा कि ऊपर के बारामदे में खड़ी हुई उन्हीं की तरफ वह मौन देख रही है। मोटर चली गई। शैलेश अपने अध्ययन कक्ष में जा बैठा। ऊपर जाने के लिए न तो उसकी इच्छा हुई और न ही हिम्मत। यह जान लेना उसके लिए शेष न रहा कि समस्त वार्ता उषा ने सुन ली है। रात्रि को भोजनार्थ पति को बुलाकर अन्य दिनों के समान उस दिन भी उषा पास बैठी। सोमेन अवश्य उसके समीप न था, या तो सो गया था या ऐसा ही कुछ होगा। शैलेश भोजन करने आया तो उसकी आकृति अत्यंत गंभीर थी। व्यर्थ प्रश्न करने की उषा की आदत न थी। आज की घटना के विषय में उसने पति से कोई बात नहीं पूछी और जो जानती न थी उसके जानने के लिए कोई कौतूहल भी प्रकट नहीं किया। पत्नी की इस आदत का परिचय शैलेश ने इन कुछ दिनों में ही पा लिया था। खाने बैठकर उसे मन ही मन रोष तो आया, लेकिन हैरानगी न हुई। घड़ी घड़ी दृष्टि बचाकर उसने पत्नी के मुख का भाव उतारने का प्रयत्न किया, परंतु उसे निश्चय हो गया कि आज उषा जानबूझकर प्रकाश की तरफ आड़ करके बैठी है। दूसरे दिनों के समान आज वह भोजन न कर सका। आज उसे खाने का स्वाद न आ रहा था, इसका कारण पृथक था। तो भी वह बिना पूछे ही मानो गले पड़कर सुना बैठा कि जिस खाने पहनने की आदमी की आदत न हो वह दो चार दिन ही चल सकता है, लेकिन प्रतिदिन चलाने में उसे मज़ा नहीं रहता। तब अरुचि अत्याचार में बदल जाती है। बात तर्क की दृष्टि से चाहे जैसी भी हो, लेकिन इस प्रसंग में सत्य नहीं है। यह जानकर उषा मौन ही रही। झूठी बात निश्चय ही झूठी है। यह सिद्ध करने के लिए सबूत देने की प्रवृत्ति उषा को किसी दिन नहीं हुई, लेकिन इस तरह मौन रहकर अस्वीकार करने से प्रतिपक्षी का रोष और बढ़ जाता है। इसीलिए जब शैलेश सोने आया तो अकस्मात कह उठा, मैंने तुम्हारे साथ कभी भारी बेइंसाफी की थी यह मानता हूँ, लेकिन इसीलिए आज तुम्हारे अतिरिक्त और किसी और की व्यवस्था न चलेगी, यह भी तो बहुत बड़ा अत्याचार है। ऐसी कठोर बात शैलेश ने पहले दिन भी न कही थी। प्रतीत होता है उषा मन ही मन बहुत हैरान हुई, लेकिन मुंह से उसने केवल इतना ही कहा, मैं समझ नहीं पाई।
लेकिन इस प्रकार इतनी विनय से कोई बात स्वीकार कर लेने से भी नाराजगी और बढ़ती है। शैलेश ने कहा, तुम्हें समझना चाहिए था, हम लोगों की शिक्षा, संस्कार और समाज सब उलटकर अगर तुम इस घर को अपने बाप के घर जैसा बना डालो तो हमारे जैसे लोगों को तो बड़ी कठिनाई हो जाएगी। प्रतीत होता है सोमेन को कल उसकी बुआ के घर भेज देना होगा। तुम्हारी ओर से क्या कहना है? उषा बोली, उसकी भलाई के लिए यदि आवश्यकता हो तो भेजना ही होगा। पत्नी के स्वर में उत्ताप या क्लेश कुछ भी न पकड़कर शैलेश दुविधा में पड़ गया। किस कारण वह यह सब कर रहा है? इसकी वजह खुद उसके मन में ही मजबूत और साफ नहीं थी। लेकिन कमजोर स्वभाव के व्यक्तियों की ऐसी आदत होती है कि काल्पनिक मानसिक पीड़ा और असंगत मान गुमान के द्वार से कदम ब कदम तीव्रता से नीचे उतरते चले जाते हैं। पल भर मौन रहकर शैलेश ने कहा, हाँ, आवश्यकता है, ऐसी सबकी मान्यता है। जिस तरह के आचार व्यवहार रीति नीति को हम लोग मानते नहीं या मान नहीं सकते, उसी को लेकर भाई बहन के बीच बेमतलब का झगड़ा है। समाज के बीच परिहास का पात्र बनना पड़े यह मुझे अच्छा नहीं लगता। उषा ने बात को टोका नहीं, अपनी ओर से कोई सफाई देने की भी कोशिश नहीं की। फिर भी उसके मुंह से एक लंबी आह निकल गई और उस मौन कमरे में वह शैलेश के कानों तक पहुंच गई। उषा ने खुद कोई झगड़ा नहीं किया। उसकी हिमायत करके विभा के प्रति जो कठोर बातें कही गई थी, उनमें से एक भी उसके मुख से न निकली थी। यह इतना सच है कि उसे लेकर संकेत भी नहीं किया जा सकता और भूला भी नहीं जा सकता। फलतः क्षेत्रमोहन के दुष्कर्म का दंड किसी अन्य व्यक्ति के मत्थे नहीं थोपा जा रहा है और इसमें प्रतिशोध लेने जैसी कोई बात नहीं है। इसी को सिद्ध करने के लिए शैलेश ने फिर कहा, जिसे विलायत जाकर पढ़ना लिखना है, जिसे समाज के बीच चलना फिरना है, उसे बचपन से उसी प्रकार के वातावरण में रखना आवश्यक है। उसकी यह आयु अस्वाभाविक अवस्था के बीच काटने देना उसके प्रति गंभीर अन्याय और अविचार करना होगा। इतना कह के क्षण भर जवाब का इंतजार करने के बाद उसने पुनः कहा, इस मामले में अगर तुम कुछ बोलना ही न चाहो तो अलग बात है, लेकिन मुंह बंद रखकर लंबी सांस छोड़ने से तो कोई उत्तर नहीं हो जाता। सोमेन के विषय में हम लोगों ने बहुत सोच विचार करके ही यह निश्चय किया है।
सोमेन पास ही सो रहा था। घर में और कोई औरत न होने से उषा जब से आई है सोमेन को अपने पास ही सुलाती है। उसके निद्रित मस्तक पर प्यार से धीरे धीरे बायां हाथ रखकर उषा ने कहा, तुम जो कुछ भी निश्चय करोगे बच्चे के हित के लिए ही करोगे। इसके अलावा क्या कोई और भी और कुछ सोच सकता है? ठीक जो है वही करो। बिजली की बत्ती बुझ गई थी। दूर कोने में छोटा सा तेल का दिया टिमटिमा रहा था। उसी धीमी रोशनी में अपने बिस्तर पर बैठा हुआ शैलेश पास के बिस्तर पर लेटी हुई उषा के मुख की ओर देखने की चेष्टा करके बोला, इसके अतिरिक्त विभा ने कहा है कि वह सोमेन की शिक्षा का सारा खर्च देगी और वह कुछ कम न होगा। किसी भी बात से उषा के स्वर में उत्तेजना प्रकट नहीं होती। शांत भाव से बात करना ही उसका स्वभाव है। वह बोली, नहीं, यह नहीं हो सकेगा। बच्चे को इंसान बनाने का खर्च मैं उन्हें न देने दूंगी। शैलेश बोला, बहुत पैसे की आवश्यकता पड़ेगी इसके लिए। उषा ने उसी भांति शांत स्वर में कहा, आवश्यकता पड़ेगी तो दिया जाएगा सब, लेकिन रात बहुत हो गई है, अब और मत जागो, तुम भी सो जाओ। अगले दिन सायं समय जब शैलेश कॉलेज से क्लब होता हुआ घर लौटा तो रसोई घर से एक चिर परिचित और चिर प्रिय गंध पाकर विस्मित और पुलकित होता हुआ अपने अध्ययन कक्ष में पहुंचा। थोड़ी देर बाद चाय और नाश्ता लेकर जिस व्यक्ति के दर्शन हुए, शैलेश ने सिर उठाकर देखा कि वह मुसलमान है। रात को भोजन वाले कमरे में रोशनी जली। सजी हुई टेबल देखकर शैलेश मन ही मन अस्वीकार न कर सका कि इसी के लिए उसका मन अंदर ही अंदर बेचैन और व्याकुल हो उठा था। खाने की दो एक ही पिरचे आ पाई थी कि उषा आ पहुंची और कुर्सी खींचकर थोड़े अंतर पर बैठ गई। शैलेश का चित्त प्रसन्न था। परिहास में बोला, इस कमरे में आने से तुम्हारी जात न भ्रष्ट हो जाएगी। शास्त्रों में लिखा है कि सूंघने से आधा भोजन हो जाता है। उषा ने कुछ हंसकर कहा, यह तुम्हारे लिए उचित नहीं। जिस शास्त्र में तुम्हारी आस्था नहीं, जिसे मानते नहीं, उसकी दुहाई देना सोचना नहीं। शैलेश भी हंसने लगा। हंसते हंसते उसने कहा, अच्छी बात है, मैंने हार मान ली। मैं शास्त्रों की दुहाई नहीं दूंगा, लेकिन तुम भी भागना मत। लेकिन इतनी बात तो स्पष्ट है कि भाग्य से कल जो तुमने ताना मारा था, उसी से आज ऐसी वस्तुएं जुटी हैं। ठीक है ना उषा? लेकिन इससे तुम्हारा खर्च बहुत अधिक न बढ़ जाएगा। उषा ने सिर हिलाकर कहा, नहीं, यदि नष्ट न किया जाए तो खाने की किसी भी वस्तु से अधिक खर्च नहीं पड़ता। सोचा था आगामी मास से मैं स्वयं ही यह सब करूंगी, लेकिन अब ध्यान रखना कि कोई वस्तु नष्ट न हो। मैंने अपने खर्चे की कॉपी में जैसा लिख रखा है, ठीक वैसा ही होना चाहिए। होगा ना?
शैलेश ने हैरानगी से कहा, होगा क्यों नहीं? उषा तुरंत कोई उत्तर न दे सकी। मौन रहकर पृथ्वी की तरफ निहारती रही और तब अचानक सिर उठाकर पति के चेहरे पर नजर टिकाकर बोली, कल सारी रात सोच सोच कर मैंने जो ठहराया है उसे तोड़ने के लिए मुझे हुक्म न देना। तुमसे मेरी यही प्रार्थना है। शैलेश ने गीली आवाज से कहा, सो तो मैंने कभी भी करने की कोशिश नहीं की है उषा। मैं ठीक जानता हूँ कि तुम्हारा उसूल तुम्हारे ही योग्य है, इसमें हेर फेर नहीं हो सकता, होना भी नहीं चाहिए। मैं कमज़ोर स्वभाव का व्यक्ति हूँ, लेकिन तुम्हारा मन अत्यंत सबल है। पति के चेहरे पर से अपनी नज़र हटाकर उषा ने मंद मंद कहा, सच ही और कुछ नहीं हो सकता। मैंने बहुत सोचा विचारा है। शैलेश ने समझा कि यह सोमेन की बात है। वह हंसकर बोला, पूर्व पाठिका तो हुई, अब यह तो कहो कि फैसला क्या किया है। मैं शपथ खाकर कहता हूँ कि तुमसे कभी अन्यथा करने का अनुरोध न करूँगा। उषा कुछ काल तक मौन बैठी रही, फिर बोली, मेरे दादा की गृहस्थी में मेरा निर्वाह हो रहा था, खास कोई तकलीफ भी न थी। कल पुनः मैं उन्हीं के समीप चली जाऊंगी। उनके समीप चली जाओगी? लौटोगी कब? उषा बोली, मुझे क्षमा कर दो, अब लौट नहीं सकूंगी। मैंने बहुत सोच समझ कर देखा है, मेरा यहाँ रहना नहीं हो सकेगा। यही मेरा अंतिम निर्णय है। सुनकर शैलेश मानो जड़ हो गया। छाती के अंदर उसका सारा दिल मानो मुगदर मार मार कर कहने लगा कि लोहे के किवाड़ मुंद गए, अब उनको तोड़ने की शक्ति इस संसार में किसी की नहीं है। प्रातः नींद खुलने पर शैलेश को लगा जैसे उसने सारी रात डरावने सपने देखे हैं। वातायन से झांक कर देखा, उषा अपने नैतिक कामकाज में व्यस्त है और सोमेन पीछे पीछे डोल रहा है, कदाचित कुछ खाने को मांग रहा है। जीने में सामना होने पर बोली, तुम्हारी चाय तैयार कर दी है, हाथ मुंह धोने में विलंब करोगे तो सब ठंडा हो जाएगा, तनिक शीघ्रता करना। शैलेश बोला, ठीक है, तुम चाय भिजवाओ, मुझे विलंब न होगा। कहते कहते वह स्नानागार की ओर दौड़ गया। वह मन ही मन बोला, मैं भी कितना मूर्ख हूँ। दंपत्ति कलह को युद्ध की घोषणा और भीष्म प्रतिज्ञा मानकर मैंने सारी रात अशांति और चिंता में व्यतीत कर दी।
प्रातःकाल यह सोचकर उसे न केवल हंसी ही आई, अपितु वह अपने ही सामने खुद शर्मिंदा हो गया। गृहस्थी में तनिक सा मतभेद या थोड़ी सी कहासुनी होते ही स्त्री यदि पतिगृह त्याग कर भाई के घर जाने लगे, तब तो फिर संसार में मनुष्य नाम का कोई जीव ही न रहे। सोमेन की माँ होती तो कदाचित दस पाँच दिनों के लिए कुछ भय भी रहता, लेकिन उषा जैसे शुद्ध हिंदू आदर्श से गढ़ी हुई स्त्री धर्म और पति के अतिरिक्त जिसके लिए संसार में और कोई सोच ही नहीं, अगर अपने एक क्रोध की बात को ही अपने समस्त जीवन की शिक्षा और संस्कार से आगे बढ़ जाने दे तो फिर संसार में और क्या शेष बचेगा? इतनी सी बात को लेकर इतनी परेशानी, इससे बढ़कर पागलपन और क्या होगा? इस बात को निसंशय जानकर शैलेश का संपूर्ण भय और सोच विचार जाता रहा और हृदय शांति और प्रीति के रस से भर उठा। फिर उसने जैसे अनजाने ही उषा के साथ विभा की ओर अपने शिक्षित समाज की दो चार दूसरी औरतों की समता करके एक संतोष की सांस ली और मन ही मन कहा, रहने दो बाबा, अब और कुछ नहीं चाहिए। यदि मेरी अपनी कभी कोई लड़की हो तो वह अपनी माँ के जैसी ही हो। इसी ढंग की शिक्षा दीक्षा अगर पावे तो मैं ईश्वर को धन्यवाद दूंगा। इतना कहकर फौरन काम खत्म करके पाँच छः मिनट में ही वह अपने अध्ययन कक्ष में जा पहुंचा। नया आया मुसलमान खानसामा चाय, टोस्ट, मक्खन आदि नाश्ते की वस्तुएं लेकर उपस्थित हुआ तो सहसा शैलेश चौंक पड़ा। यही सब वस्तुएं खाने का तो उसे अभ्यास था। बीच में केवल कुछ दिन के लिए रुकावट पड़ी है, लेकिन जब ये सब वस्तुएं मेज पर रखकर खानसामा चला गया तो उनकी ओर देखते ही आज उसे अरुचि हो गई। जब से उषा आई है, इन वस्तुओं के स्थान पर नमकीन, दालमोट, कचौड़ी आदि स्वयं उसके हाथ की बनी हुई वस्तुएं नाश्ते में आती थी और वह स्वयं समक्ष उपस्थित रहती थी। आज वह सब नहीं है। देखकर मानो शैलेश की नाश्ता करने की ख्वाहिश ही खत्म हो गई। केवल एक प्याला चाय केतली से अपने हाथों से डालकर खानसामा को बुलाया और उससे सब सामान हटवा दिया। फिर पर्दे के उस पार से एक अत्यंत प्रिय और जानी पहचानी पगध्वनि सुनने की आशा में कान खड़े किए रहा। नाश्ता क्यों नहीं किया इसकी सख्त कैफियत देने के लिए भी उसने मन ही मन एक पक्की बात सोच ली। धीरे धीरे झूठ मूठ विलंब करके प्याला समाप्त किया। तब चाय सर्वथा ठंडी और बेस्वाद हो गई थी। नौकर आकर खाली प्याला उठाकर ले गया, लेकिन जिसकी इच्छा आकांक्षा थी वह पगध्वनि सुनने को न मिली। उषा उस कमरे में न आई।
धीरे धीरे दिन चढ़ता गया। स्नान भोजन करके कॉलेज के लिए तैयार होना है। भोजन के समय अन्य दिनों के समान आज भी उषा समीप जा बैठी। खिलाने पिलाने का आग्रह, यत्न और बोलचाल किसी में कोई अंतर घर के किसी प्राणी की दृष्टि में न पड़ा। दृष्टि पड़ी केवल शैलेश की आंखों में। एक ही रात में सहसा कोई जीव बिना चेष्टा के, बिना दिखावे के कितनी दूर जा सकता है, यह जानकर शैलेश एक बारगी ठिठक कर रह गया। जब कॉलेज वाली पोशाक पहनने के लिए कमरे में आया तो देखा सामने मेज पर वही खर्चे वाली कॉपी रखी हुई है। कदाचित कल से ही इसी प्रकार पड़ी है। उसने ध्यान न दिया, नहीं तो उसके लिए यह कॉपी उषा अभी अभी रख कर गई है, वह मुमकिन भी नहीं और सत्य भी नहीं। अभी तो पूरा महीना नहीं हुआ है, तब अकस्मात इसकी यहाँ आवश्यकता ही क्यों हुई? फिर भी उसका गले में टाई बांधने का कार्य रुक गया। कुछ कौतूहल से, कुछ अनमने भाव से एक एक पृष्ठ पलटते हुए कॉपी के अंतिम पृष्ठ पर आकर वह रुक गया। प्रत्येक पृष्ठ पर एक ही बात, वही साग तरकारी, आलू परवल, चावल की बोरी, दूध के दाम, नौकर का वेतन इत्यादि। कलकत्ता का कुल खर्चा निकालकर शेष बचे रुपयों की रकम स्पष्ट अंकों में लिखी है। यह हिसाब जब आरंभ हुआ तब वह इलाहाबाद में था। उस दिन भी उसका इस हिसाब किताब में कोई हाथ न था और आज यहीं पर हिसाब खत्म हो जाए तो भी उसका कोई हाथ नहीं। यह चीज उसकी गृहस्थी में दो दिनों के लिए आई, आगे भी नहीं थी और अब के बाद भी न रहे तो गृहस्थी अचल न हो जाएगी। कदाचित दो दिन के बाद वह खुद ही भूल जाएगा, तो भी आज उसे न जाने क्या क्या याद आता है। कॉपी बंद करके जब वह पुनः अपनी टाई बांधने लगा तो पुनः पुनः उसके मन में यही बात सबसे बड़ी होकर आने लगी कि संसार में किसी भी वस्तु का मूल्य एकांत रूप से नहीं चुकता किया जा सकता। इस कॉपी की इस हिसाब लिखने की ही तरह एक दिन बड़ी आवश्यकता थी और अब एक दिन वह सब ही न जाने कितना व्यर्थ हो जाएगा। आखिर पोशाक पहनकर शैलेश जब कमरे से बाहर निकलने लगा तो हजार मंशा होने पर भी उषा को बुलाकर कोई बात पूछ न सका। अज्ञात भविष्य के पीछे उसका मन मानो बार बार पछाड़ खा खा कर मरने लगा। तो भी अनिश्चित आशंका को सुनिश्चित दुर्घटना में दृढ़ कर लेने की हिम्मत वह अपने अंदर किसी भी भांति खोज न पाया।
कॉलेज से छुट्टी हुई तो शैलेश सीधा घर न आकर विभा के यहाँ पहुँचा। उसने देखा कि उसका अंदाज़ा ठीक ही था। क्षेत्रमोहन कचहरी नहीं गए थे और इसी बीच दंपत्ति का एक तरह से समझौता हो गया था। शैलेश को संतोष हुआ। वह बहन से बोला, सोमेन को बुला लाने के लिए तुमने आदमी नहीं भेजा विभा? विभा जाने क्या कहने जा रही थी कि क्षेत्रमोहन बोल उठे, हाथी का खरीदार अब नहीं रहा। इसका अभिप्राय? क्षेत्रमोहन बोले, वह कथा नहीं सुनी? एक नशेबाज व्यक्ति ने नशे के झोंक में राजा का हाथी खरीदना चाहा। दूसरे दिन इस बेअदबी की कैफियत मांगे जाने पर उसने हाथ जोड़कर कहा कि अब हाथी की आवश्यकता नहीं है। कारण यह कि हाथी का जो असली खरीदार था, वह अब नहीं है, चला गया। इतना कहकर वे अपनी बात पर स्वयं हंसने लगे। उसके बाद हँसी रुकने पर बोले, यह कहानी सुनाकर भाभी को नाराज़ होने से रोकना शैलेश, कि सचमुच ही वह खरीदार अब नहीं रहा, चला गया। माँ को छोड़कर बुआ के पास रहने से यदि कोई बालक बड़ा आदमी बनता होता तो फिर तो मैं ऋण ले लिवाकर विभा के लिए एक हाथी ही खरीद दूँगा। इतना कहकर विभा से मुँह छिपाकर वह पुनः हंसने लगे। लेकिन शैलेश ने इस हँसी में योगदान नहीं दिया और पीछे कहीं इस मज़ाक का सूत्र पकड़कर विभा का सुप्त क्रोध पुनः न जाग उठे। इस भय से वह पूरा ज़ोर लगाकर अपने को रोककर मौन ही रहा। क्षेत्रमोहन लज्जित होकर बोले, मामला क्या है शैलेश? शैलेश बोले, विभा की बात से सोमेन के विषय में कुछ बेफिक्र हो गया था, लेकिन जब वह बात ही नहीं हो सकती तो फिर कोई दूसरा इंतज़ाम करना पड़ेगा। क्षेत्रमोहन ने कहा, यानी डायन के हाथ में बच्चे को रखा नहीं जा सकता, यही ना? शैलेश ने कहा, इस कटु बात का उत्तर न देकर भी वह बात कही जा सकती है कि उषा शीघ्र ही चली जा रही है। चली जा रही है? कहाँ? शैलेश बोला, जहाँ से आई थी, यानी अपने भाई के घर। क्षेत्रमोहन की आकृति अत्यंत गंभीर हो उठी। उन्होंने पत्नी की ओर टेढ़ी नज़रों से देखते हुए कहा, मुझे ऐसा ही कुछ डर लग रहा था शैलेश। अब तक विभा एक भी शब्द नहीं बोली थी। पति के सुपरिचित स्वर का अर्थ उसने समझा, लेकिन मुँह फिराकर सहज भाव से ही पूछा, दादा, मुझे निमित्त बनाकर ही क्या तुम इसका इंतज़ाम करने जा रहे हो? अगर ऐसा है तो मैं मना नहीं करूँगी, लेकिन एक दिन तुम दोनों को ही रोना पड़ेगा यह मैं कह देती हूँ। शैलेश ने सिर हिलाकर जताया कि ऐसी बात नहीं है। तत्पश्चात मुसलमान खानसामा की नियुक्ति से आरंभ करके आज प्रातः की वह खर्चे की कॉपी वाली बात पूरी सुनाकर आखिर में कहा, मैंने जाने को नहीं कहा है, लेकिन जाने से रोकूंगा भी नहीं। इसके संगी साथियों के मध्य बात चलेगी और उससे मेरा यश बढ़ेगा नहीं, यह भी मैं अच्छी तरह जानता हूँ। लेकिन एक बड़ी भयंकर भूल सुधर गई, इसके लिए मैं भगवान को अंतर्मन से धन्यवाद दूंगा। विभा मौन बैठी रही। क्षेत्रमोहन ने बड़ी देर तक कोई मत प्रकट नहीं किया। शैलेश बोला, तुम लोगों को सब कुछ बता देना ही मेरा फर्ज है, यही सोचकर मैं आया हूँ। कम से कम तुम लोग तो मुझे मिथ्या न समझो। क्षेत्रमोहन ने जोर से सिर हिलाकर कहा, नहीं नहीं, किसकी मजाल है। हाँ जी शैलेश, एक बार भवानीपुर वाली जो बात चली थी, इस अरसे में उनमें से किसी ने कोई खोज खबर ली क्या? शैलेश ने और असहिष्णु होकर कहा, तुम्हारा यह संकेत इतना भद्दा और इतना हीन है कि अपने को रोकना मुश्किल है। तुम्हें यही सोचकर क्षमा कर रहा हूं कि तुम नहीं जानते कि तुम कहाँ किस पल आघात कर रहे हो। इतना कहकर वह अंदर की तपिश से एक बार हिल डुल कर फिर सीधा होकर बैठ गया। क्षेत्रमोहन ने एक बार दृष्टि टिकाकर उसकी आकृति को देखा, फिर अत्यंत स्थिरता से सहज भाव से स्वीकार करके बोला, ठीक कहते हो, वह जगह कहाँ है? मैं सचमुच ठिकाना नहीं कर पाया। शैलेश ने खूब विंधा जाकर कहा, अपनी पत्नी के ही साथ उस दिन तुम जैसा सलूक कर चुके हो, उसे देखकर अब मैं तुमसे और क्या उम्मीद कर सकता हूँ। तुम्हारे दंभ को चोट पहुंचेगी, इसी कारण अभी तक कुछ नहीं कहा, लेकिन कदाचित मुझे या तुमसे बहुत पहले ही कह देना चाहिए था। क्षेत्रमोहन ने मुस्कुराकर कहा, ठीक कहते हो भाई, इसकी आवश्यकता तो थी। पत्नी के साथ सुलूक, वह मैं आज भी भली भांति नहीं सीख पाया हूँ, सीखने योग्य अवस्था भी नहीं रही अब मेरी। लेकिन तुम यदि इस विषय पर एक अच्छी सी पुस्तक लिख पाते मेरे भाई, तो बहुत अच्छा होता। अच्छा, अब तुम दोनों भाई बहन अकेले में विचार विनिमय करो, मैं अभी आया। यह कहकर वह उठ खड़े हुए और तीव्र पगों से बाहर हो गए। पीछे से शैलेश ने चिल्लाकर कहा, पुस्तक लिखने में कदाचित विलंब भी हो जाए, लेकिन तब तक सुनते जाओ। यह जो तुमने भवानीपुर का प्रसंग छोड़कर कटाक्ष किया है ना, सो वे लोग अब मेरी खोज खबर ले या न ले, मुझे प्रयत्न करके जरूर लेनी होगी।
क्षेत्रमोहन ने द्वार के बाहर से कहा, अवश्य लेनी होगी, यूं भी बेवजह देर हो गई है। दूसरे दिन प्रातः ही क्षेत्रमोहन पटलडांगा के मकान में दिखाई दिए। शैलेश स्नान करने के लिए तैयार हो रहा था। अकस्मात बेवक्त बहनोई को देखकर बहुत हैरान हुआ। कल की अत्यंत अप्रीतिकर बात हो जाने के बाद बिना बुलाए इतनी जल्दी शैलेश इसकी उम्मीद नहीं कर सकता था। मन ही मन लज्जित होकर बोला, आज क्या हाईकोर्ट बंद है? क्षेत्रमोहन ने हंसकर कहा, व्यर्थ का प्रश्न है। शैलेश बोला, तो क्या प्रैक्टिस छोड़ दी? क्षेत्रमोहन ने कहा, यह प्रश्न और भी व्यर्थ है। शैलेश ने कहा, प्रतीत होता है मैं भी व्यर्थ हूँ। मेरे स्नान करने का वक्त हो गया है, इसके लिए तुम्हें बाधा तो न होगी। क्षेत्रमोहन ने उत्तर दिया, नहीं तुम जा सकते हो। भाभी जी मैं आ सकता हूँ भीतर? पूजा की कोठरी इस घर में न थी। सोने वाले कमरे में ही एक किनारे आसन बिछाकर उषा आहनिक में बैठने की तैयारी कर रही थी। आवाज पहचान कर उसने भीगे बालों पर साड़ी का आंचल धीरे से खींच लिया और बुलाया, आइए। क्षेत्रमोहन कमरे में प्रवेश करते ही झेप गए। बोले, असमय आकर परेशान किया मैंने आपको। अकस्मात मायके जाने का ध्यान क्यों आया? क्या पिता बीमार हैं? उषा बोली, पिता तो जीवित नहीं है। ओह, तो कदाचित माताजी की तबीयत खराब है? उषा ने कहा, वे तो पिता के पूर्व ही चल बसी थी। क्षेत्रमोहन ने अत्यंत आश्चर्य प्रकट करके कहा, तब फिर जाएंगे कहाँ और है कौन? ऐसी जगह तो किसी तरह नहीं जाना हो सकता। शैलेश की बात तो छोड़ो, हम लोग भी सहमत नहीं हो सकते। उषा सिर झुकाए तनिक हंसकर बोली, सहमत नहीं होंगे? नहीं, किसी बात ही नहीं। लेकिन मेरा इतना समय तो उसी भाई के घर कट गया है क्षेत्र बाबू, अचल होकर तो रहा नहीं। क्षेत्र बाबू बोले, यदि निश्चय ही जा रही हैं तो यह भली प्रकार बतलाती जाइए कि लौटने में कितने दिन लगेंगे, नहीं तो किसी भी बातें न जाने पाएंगी। उषा मौन रही। क्षेत्रमोहन ने कहा, और सोमेन? उषा बोली, उसकी बुआ जी हैं। सहसा क्षेत्रमोहन ने हाथ जोड़कर कहा, वह मेरी पत्नी है, मैं उसकी तरफ से क्षमा याचना करता हूँ। उषा चुप ही रही। क्षमा नहीं कर सकेंगी? उषा वैसे ही सिर झुकाए बैठी रही। कुछ देर जवाब का इंतजार करके क्षेत्रमोहन ने सांस खींचकर धीरे धीरे कहा, संसार में जब अपराध है तब उसका दुख योग भी है और होना ही चाहिए, लेकिन इसका न्याय विचार क्यों नहीं है, बतला सकती हैं? उषा बोली, यानी एक व्यक्ति के अपराध का दंड दूसरे व्यक्ति को क्यों भोगना पड़ता है? भोगना पड़ता है इतना ही जानती हूँ, किंतु क्यों सो नहीं जानती क्षेत्रमोहन बाबू। कब जा रही हैं? दादा जब लेने आ जाएं, कल भी आ सकते हैं। क्षेत्रमोहन क्षण भर निःशब्द रहकर बोले, सोचा था एक बात आपको कदापि न बतलाऊंगा, लेकिन प्रतीत होता है कि छिपा कर रखना अपराध होगा। आपके जाने से पहले इस घर में एक और जाने की संभावना हुई थी। प्रतीत होता है वह षड्यंत्र सर्वथा समाप्त नहीं हो गया है। उषा बोली, मैं जानती हूँ। क्षेत्रमोहन ने कहा, तब फिर क्रोध करके अंततः उस षड्यंत्र को ही विजय होने देंगी आप? इसी से? बात पूरी न होने पाई थी कि उषा ने शांत दृढ़ स्वर में कहा, जीते या हारे क्षेत्रमोहन बाबू, मुझे आप क्षमा करें। यह कहकर उषा दोनों हाथ जोड़कर इतनी देर बाद क्षेत्रमोहन की ओर नजर उठाकर देखी। उस नजर के समकक्ष क्षेत्रमोहन निर्वाक होकर ताकते रह गए। शैलेश ने तो पत्नी से बातचीत करनी बंद कर दी, किंतु उषा ने नहीं की। उसके व्यवहार में तनिक भी परिवर्तन न हुआ। शेष कहानी अगले भाग में। कहानी सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।